एट इंक्रेडिबल फेक्ट्स अबाउट नवाब आफ बहावलपुर नवाब आफ बहावलपुर के आठ नाकाबले यकीन हकाइक तो तो आज हम पाकिसान के कैसे हुकमरान की बात करने जा रहे हैं तो तरिफ तीन साल की उमर में ही अपनी रियासत के नवाब बन गे थे और पंदरा साल की उमर में इन्होंने तीसरी एंगलो अफगान वार में हिस्टा भी लिया हम बात करें हैं प्रिंसले स्टेट आफ बहावलपुर के आखरी अबादसी हुकमरान नवाब सादिक मुहमद खान पंजम की जो के बहादुरी के साथ-साथ अपनी अकल जहानत से अंग्रेज जहनियत को अपनी उकात में रखना भी जानते थे और वक्त पढ़ने पर अंग्रेजों के सारे बल भी निकाल देते थे यह सखी इतने थे के घरीबों के लिए अपने खसदानों का मुख खोल देते थे और महब्वे वतन इतने थे के पाकिस्तान की बखा और तरक्की के लिए अपनी दौलत के साथ-साथ अपनी धुकमरानी को भी खैर बात कह दिया बानिये पाकिस्तान काईदियादर मुहमद अली जिना से दोस्ती इतनी थी के जमाने की सबसे महंगी कार रोल्स रॉइस कार इन्हें तोफे में दे डाली और असूल पसंद इतने थे के अपने सगे बेटे को ही गोली मारने का होकम जारी कर दिया महबत ऐसी करते थे के अपनी अंग्रेज बीवी की महबत में सफयायत मगबरे तामीर करवाए और नरम दिल इतने थे के अपने नोकरों तक से माफी मांग लेते थे आज हम आपको पाकिस्तान के इस हीरो की जिंदगी के ऐसे हैरान कुन फैक्ट्स प्यान करने जा रहे हैं जो के आज की नसल को मालूमी नहीं और अगर आपको टॉक शॉक चैनल की ये जबरदस वीडियोज पसंद आ रही हैं तो अभी सब्सक्राइब के बटन को दबाग कर साथ मوجود घेंटी के आइकोन को क्लिक करें ताकि हमारी ये मेनत से बनी भी तमाम जबरदस वीडियोज सबसे पहले आप तक पहुंचे दोसो नवाब अव भावलपूर का पूरा नाम जनर्नल नवाब सादिक मौहमद खान अबासी है और ये 19 स्टमबर 1904 को रियासत भावलपूर के मशूर और तारीखी मुकाम डरावर्ण में पैदा होए थे जब ये सिर्फ तीन साल के तो तो इनके वालिद इंतहाई मुक्तसर बिमारी के बाद इंतकाल कर गए और अपने वालिद की अकलोती आउलाद होने के विजए ये हिंदुस्तान की दूसरी सबसे बड़ी मुस्लिम रियासत भावलपूर के नवाब बन गे जिसका कुल दाई तालीम एचिसन कॉलिज रहोर से हासिल की और साथ ही ये ब्रिटिश इंडियन आर्मी में एक ओफिसर के तौर पर भी खिदमात सरन जाम देते रहे आपको हैरत का जटका ये बात जानकर लगेगा के नवाब साब ने तरिफ 15 साल की उमर में 1919 में होने वाली तीसरी एं मुहमद खान अबासी जहां ब्रिटिश इंडियन आर्मी में अपनी खिदमात सरन जाम दे रहे थे और तरकी पा रहे थे वहीं इन्होंने लंदन में अपनी आला तालीम भी जारी रखी और बदलती दुनिया के तकाजों को मद्दे नजर रखते वे मुसलिफ मुमालिका द पाकिस्तान लाई जो के उस जमाने में दुनिया की सबसे महंगी कार थी और सिर्फ गिंती के चंद नवाबों और अमीर तरीन अंग्रेज अफ्टरों के पास ही मौजूद होती थी और इनकी नजर रोल्स राइस कार के शोरूम पे पड़ी और वो अंदर दाखिल होकर इसकी कीमत पूछने लगे नवाब साब का हूलिया देकर शोरूम के अंग्रेज मालिक ने कह दिया कि ये सिर्फ अमीर लोग ही खरीच सकते हैं और शायद इस आदमी ने इनकी रंगत का भी मज़ाब उड़ाया नवाब साब इस वक्त तो खामोशी से वापिस आगे और लंदन में अपनी रहाईश गा पहुंच कर इन्हों ने अपने अमले के जरीए फोन करवाया कि कल नवाब अफ वहाफल पूर शोरूम की गाड़ियां खरीदने आएंगे अगले दिन नवाब साब अपने शाही लिवास में पूरे प्रोटोकॉल के साथ शोरूम पहुंचे तो शोरूम के मालिक ने इनको वैलकम करने के लिए रेड कार्पिट तक का इंतजाम किया और जब नवाब साब अंदर दाकिल होए तो वहाँ पर मौझूद छे की छे रोल्स राइस गाड़ियां इन्होंने खरीदनी जिनकी मालियत उस दोर में भी पाकिस्तानी करोड़ों रुपे में थी लेकिन वाब साब का मकसद सिर्फ गाड़ियां खरीदना नहीं था बलके कमपनी को सबक सिखाना था लेहादा इन्होंने छे की छे गाड़ियां शिप में बिठा कर बहावल को रियास्त भिजवा दी और यहाँ पर म्यूसिपल कमेटी के हवाले कर दी और इनको हुकम दिया जाके इन सब के आगे दो दो जाड़ू नस्ब करो और पूरे शहर की सफाई करो और इनसे कच्रा उठाया जाए जब ये बात मुकामी और इंटरनेशनल न्यूस पेपर्ट में चपी तो कमपनी की साख शदीद मतासर होने लगी और कमपनी के शेर्स की कीमत गिरना शुरू जब तहकीकात कराएं गई तो असल वज़ा मालूम पढ़ने पर रोल्स राइस कंपनी न्वाब साफ को एक टेली ग्राम भेजा जिसमें इन्हों ने अपने रविये पर माफी मंगी और साथ ही मजीद छे रोल्स राइस गाड़ियां तोफे में भी भेजी न्वाब साफ का मकसद अंग्रेज जहनियत को सबक से काना था जो पूरा हुआ और फिर इन गाड़ियों से जाड़ू और कच्रा उठाने का काम लेना बंद कर दिया गया लेकिन न्वाब साफ के इस जबरदस्त काम की धूम पूरे हिंदोस्तान में ऐसी मची के बाद में बहुत से दीगर नवाबों और राजाओं ने इनकी पैरवी करते वे और कीमती गाड़ियों से सफाई का काम लेना शुरू कर दिया रचे नवाब साफ के इस हरकत पर एक लाइक जरूर बनता है तो तो नवाब साफ के पास सिर्फ रोल राइस गाड़ियां ही नहीं बलके दुनिया की कीमती तरीन गाड़ियों का एक बहुत बड़ा ख़जाना मजूद था और इनकी कुल तादाद आज भी 75 से ज़्यादा बताई जाती है लेकिन ये इन मेंसे सिर्फ चंद एक गाड़ियां ही इस्तमाल करते थे जबके बाकी कीमती गाड़ियां अपने करीबी दोस्तों और अफसर इसके लावा नवाब साब के पास अपना एक जाती बहरी जहाद इंडस कुइन भी मौजूद था जिसमें नवाब साब और इनकी बेगमात और इनके करीबी दोस्त इंडस रिवर और सतलुज रिवर का सफर करते थे और इन दरियाओं की सेर से लुट फर उठाते थे नवाब साब शायद हिंडूस्तान के वो वाहिद नवाब थे जिनके पास अपना जाती बहरी जहाद भी मौजूद था और सुमंदर के बज़ाए दो दरियाओं की सेरो तफरी को तरजी देते थे दोस्तों नवाब अव भावलपूर सादिक मौहमद खान जहां नवाबी तबियत के मालिक थे वहीं इनकी इलम दोस्ती ने पाकिस्तान की इप्तदाई दिनों में एहम किरदार भी अदा किया नवाब साद ने पंजाब यूनिवस्टी लहौर, किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलिज लहौर और एची सन कॉलिज लहौर के लिए ना सरिफ अपनी जाती जमीने वक्फ कर दिये बलके इन एदारों की माली मदद करते रहे और अपनी इलम दोस्ती का इन्होंने सबूत भी 1951 में भाबलपुर में इन्होंने अपनी 500 एकड जमीन सादिक पबलिक स्कूल की तामीर के लिए वक्फ कर दिया और 1955 में इसकी तकमील मुकमल होने के बाद ये एशिया का सबसे बड़ा पबलिक स्कूल भी था सादिक पबलिक लाइबरेरी भी नवाब साब की इलम दोस्ती का एक वाज़े सबूत है अगर नवाब साब की सखावत की बात की जाए तो इसकी बेहतरी मिसाल कायद आजम मुहमद लिल्यांक की हलव बरदारी की वो तकरीब थी जब इन्होंने कायद आजम को रोल्स राइ शम्स और कमर पैलिसिस भी तोफे में बनाए थे लेकिन वाब साब को असल कौमी हीरो इनके 1947 में पाकिस्तान बनने के मौके पर होने वाके ने बनाया जब अपनी सखावत और वतन के लिए कुर्बानी की इन्होंने ऐसी मिसाल काइम की जो शायद कोई और नवाब या हुकम पाकिस्तान की तो इन्होंने रियास्त भावलपूर के खजानों का मूझ खोल दिया नई बनने वाली हुमलिकत को 70 मिलियन करोनी के पर एक साल टक सरकारी मुलाजमिन की तंखाये रियास्त भावलपूर के खजानों से जाती रही सिर्फ इतना ही नहीं भावलपूर आर्मी को पाकिस्तान आर्मी का हिस्सा बना दिया गया और इस एक नई बड़ी फौच के इखराजात के लिए मजीद दो करोड भी पाकिस्तान की हकूमत को दिये जो इनके पाकिस्तान से मुखत और वफदारी का मुवलता सबूत भी है इस कदर सखावत दिखाने पर कायद यादम मुवली जिना ने इनको मुसी ने पाकिस्तान का लगप भी दिया दोसर जब पाकिस्तान वजूद में आया तो प्रिंसले स्टेट अफ भावलपूल पहली रियासत थी जिसने अपना इलहाग पाकिस्तान के साथ किया और इसमें सबसे एहम किरदार नवाब सादिक मुहम्मद खान अबासी का था जिनोंने भाती वजीरियादम नहरू की लालच और बड़ी ओफर को ठोकरा कर पाकिस्तान के साथ शामिल होने का फैसला किया इसमें एक बड़ी वजा नवाब साब की काईज आदम के साथ गहरी दोस्ती भी थी जो पाकिस्तान बनने से पहले ही से चली आ रही थी और इनका फितरी जगाओ भी मुसल्मानों की नई बनने वाली रियासत की तरफी था पाँच अक्तूबर 1947 को भावलपुर रियासत ने बकाइदा पाकिस्तान के साथ इलहाग किया और नवाब साब रियासत के पहले अमीर भी वने जो के 1955 तक रहे जब पाकिस्तान की गरंसी की गारेंटी मांगी गी तो रियासत भावलपुरी वो थी जिसने ये गारेंटी दी थी और इस जमाने में इसी गारेंटी गी वर्यासे एक पाकिस्तानी रुपया पूरे एक डॉलर के बराबर था नवाब साब ने दूसरी बड़ी कुर्बानी भी इस वब दी जब पाकिस्तान के गवर्नर मलिक गुलाम मुहम्मद के कैने पर रियासत को वेस्ट पाकिस्तान का एक सूबा बनाने पर रसामंदी दे दी और रियासत की हुकुमरानी छोड़ दी लेकिन पाकिस्तान की हकुमत इनका नवाब का टाइटल बरकरार रखा और मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर इनका प्रोटोकॉल भी बरकरार रखा जबके सालाना मुल्क की खजाने से इनको 32 लाग का बकाईदा वजीफा भी जाता रहा नवाफ साब ने पाकिस्तान के इजदत और वकार के लिए अपना काम जारी रखा और आपको ये बात जानकर शदीद हैरत होगी कि एक बार जब शाओ अफ एरान पाकिस्तान आए और हकूमत पाकिस्तान के पास इनकी तवाजों के लिए अच्छे बरतन नहीं तो नवाफ की बतान भी बेगम विक्टोरिया ने इसलाम कबोल कर लिया था और इनका अपना नाम हुलाम फात्मा रख दिया गया और इनको नौः तान के फ्रसाब के लिए सब्रुआत संगे मरम्र फरांस से मंगवाया गया ताकि निशानी रहे कि ये गयर मिलकी खान्तून का मगबjan ह इसी तरह इस अंग्रेज बेगम से पैदा होने वाली नवाब साफ की दो बेटियों की कबरे भी सफेद संगे मरमट से ही बनाई गई गई और यह तमाम कबरे नवाब साफ के मगबरे के पाउंगी जाने बारे में तो आप सब जान चुके हैं और यह सखावत सिर्फ अमीरों यह मुल्की मामला चलाने तक ही मैदूद नहीं थी बलकि जब भी नवाब साफ बग्गी पर बजार से गुजरते तो इनके मुलाजमीन वहां मौजूद दुकानदारों में चांदी के सिक्कें बाढ़ते थे और जिसको ज्यादा दूरत होती थी इसका ज्यादा ख्याल भी नरम दिल इतने थे कि जब भी लॉंग जड़ने यानि के अपने किजी लंबे सफर पर जाते तो अपने जाती मुलाजमीन से बकाइदा माफी मनते कि अगर इनकी वज़े से किजी का दिल दुखा हो तो माफ कर दे मालूम नहीं सफर से वापिसाना नसीब हो या ना हो जब ह एक पर रवाना होते तो मुलाजमीन से ये कहते कि अरशी के लिए माफ करते को ताके इनकी हाजरी कबूल हो इनका ये अमल वो मुलाजमीन और इनकी उलादें आज भी बताती हैं जो कि आजी बहाववलपूर में जिंदा है और नवावत साथके दोर को याद करके इनकी द जिकाइट लेकर नवाब साब के पास हाज़े रूए तो वाके की तजदीक करने के बाद इन्होंने पने बेटे को गोली मारने का होगम जारी कर दिया लेकिन वहां पर मवजूद लोगों ने इस फैसले को तब्दील करने पर इसरार किया तो इनके बेटे की जान बख्शी पाकिस्तान का ये मुसिन सखी और इनसाफ पसंद हुकमरान जिसन जनर्नल के ओदे तक तरकी पाई और मुल्की बका और तरकी के लिए हुकमरानी भी छोड़ दी 24 मईए 1967 को लंदन में इंतकाल कर गया और इस तरह से इनका 69 साला नवाबी का और हुकमरानी का दोर खतम इनका जस्ते खाकी पाकिस्तान लाया गया जहां लाकों के मजमे ने इनके जनादे में शिरकत की और इनको अबबासी रॉयल ग्रेवियार्ड दरावर फोर्ट में दफन किया गया अल्ला नवाब साब को करवट करवट जन्नत नसीब करें आमीन दोस्तों अगर आपको नवाब और बहावल के बारे में कोई ऐसी बात मालूम है जो हमने आज की वीडियो में बियान नहीं की तो हमें कमेंट सेक्शन में लिख कर ज़रूर बताएं और मजीद ऐसी ही जबरदस वीडियो के लिए टॉक शॉक के चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें